वेल्कम टू सुपरकार इंडिया, स्वागत आप सभी का, कार और बाइक की बिल्कुल इन नई दुनिया में दक्षिन कुरियाई कार निर्मद कंपनी किया कॉर्परेसन ने अपनी पहली डेडिकेरी इलेक्टिक विकल किया EV6 इलेक्टिक कार को पेश किया है किया मोटरस की इलेक्टिक कार ज्यादा रेंज देने वाली टेस्ला की कारों को करी टकर देगी किया EV6 कंपनी के पहली डेडिकेरी इलेक्टिक कार होने के साथ ही कंपनी का नए इलेक्टिक ग्लोबर मोडूलर प्लेटफोर्म पर तयार की गई है इस platform को Hyundai Ioniq 5 में भी इस्तेमाल किया जाएगा इस SUV को तिन trims EV6, EV6 GT और EV6 GT लाइन में पेश किया गया है EV6 को brand के नए design philosophy opposite United के तहट design किया गया है Kia EV6 electric car में दो battery pack मिलेगा Long run variant में 77.4 kWh का battery pack दिया गया है वहीं car के standard variant में 58 kWh का battery pack मिलता है EV6 GT लाइन में दोनों battery pack दिया गया है लेकिन EV6 GT को सिर्फ long range battery pack मिलेगा यह कमनी के पहले electric car है जिसमें 2 wheel drive और 4 wheel drive दोनों option दिया गया है EV6 की लंबाए 4680 mm, 1480 mm, परूचाए 1550 mm है इस car का wheel base 2900 mm दिया गया है EV6 का long range variant के 2 wheel drive variant में 77.4 kWh का battery pack मिलता है जो full charging पर 510 km दकी driving range देगी इसमें 168 kWh पावर का electric motor दिया गया है जो 229 PS का power generate करता है वहीं 4 wheel drive variant में 249 kWh पावर का electric motor दिया गया है यह motor 325 PS का power generate करता है यह electric crossover SUV सिर्फ 5.2 सेकन में 0-100 km पर दिगंटे की रफतार पकर सकती है EV6 का standard range variant के 2 wheel drive variant में 125 kWh का electric motor दिया गया है वहीं इसके 4 wheel drive variant में 173 kWh का electric motor मिलता है यह variant सिर्फ 6.2 सेकन में 0-100 km पर दिगंटे की रफतार पकर सकती है इस कार में आपको एक बला audio visual navigation system मिलेगा जो कि steering wheel से होते हुए पुरे center dashboard को cover करता है यह पुरा unit, instrument cluster, infotainment system और navigation detail को डिस्प्ले करता है साथी कार में passenger control, heating, ventilation और air conditioning setting मुझूद है interior में seat और fabric भी look को शांदार बनाते है कि यह EV6 electric car में 800 volt और 400 volt का charging system मिलता है यह EV6 car को सिर्फ 18 minute में 10 50 से 80 50 तक charge कर देती है खास बाती है कि यह electric SUV सिर्फ 4 minute और 30 सेकर में इतना charge हो जाती है कि 100 km तक की दूरी आसानी से तई कर सकती है कमनी का दाव है कि Kia EV6 electric SUV फूल charging पर 510 km तक की driving range देगी EV6 के interior की बात करतो Kia आपको इस segment की किसी car से ज़्यादा space देने का वादा करती है जहाँ Hyundai में एक flash dashboard design मिलता है वहीं EV6 में driver की seat के चार और cockpit को समेटा गिया है सामने की seatों के बीच एक floating two floor center console मिलता है जिसमे start button rotating gear lever मिलता है इसके साथ यह काफी space वाला storage compartment भी दिया गया है तो दोस्ट सेहती किया कि तरफ साहने वाली upcoming electric SUV वीडियो बसने तो लाइक कर दीजिए और भी तक आपने हमारी चैनल सुपरकार इंडिया को सबस्राइब नहीं किया तो प्लीज सबस्राइब पर लीजिए टेक केर बाई